Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हम लोगों ने बॉस बेबी फर्स्ट मूवी के अंदर देखा था कि कैसे टिम और टेड दो भाई थे, जिसमें से छोटा भाई टेड बॉस बेबी कॉर्पोरेशन का एक मेंबर था जो कि हेवन से टिम की फैमिली के अंदर आया था और इसके बाद में वो बेबी कॉर्प के अंदर काम करने की बजाय हमेशा हमेशा के लिए टिम की फैमिली के साथ ही रह गया था। सभी की याददाश्त तो गायब कर दी गई थी, लेकिन टिम की याददाश्त इरेज नहीं की गई थी। इसी कारण उसे पहले का सब कुछ याद होता है। इसी के साथ गाइस हमारी ये सेकंड मूवी स्टार्ट होती है, जहाँ पे हम देखते हैं कि टिम अभी भी अपने बचपन की इमेजिनेशन से बाहर नहीं निकला है। हालांकि अब टिम की शादी हो चुकी है और उसकी दो डॉटर्स भी हैं, जिसमें से एक छोटी बच्ची बॉस बेबी थी। टिम की फैमिली एक हैप्पीली फैमिली थी, लेकिन इसके अंदर एक चीज की कमी थी। यहाँ पे जो टिम की बड़ी बेटी टबीता थी, वो अपना आइडल अपनी डैडी टिम को मानने की बजाय अपने अंकल टेड को मानती थी। वो अपने फादर टिम को कहती है कि मुझे अंकल टेड जैसा ही सक्सेसफुल बनना है, जबकि टिम अपनी बेटी के साथ में कुछ टाइम स्पेंड करने के लिए उसे बेड टाइम स्टोरी सुनाने के लिए आया था। तो टेबिथा कहती है कि मैं इन सब चीजों के लिए डैड अब बड़ी हो चुकी हूँ। इसी कारण टिम अब अपने फेवरेट रूम में चला जाता है, जहाँ पे वो अपने छोटे से टॉय से भी मिलता है। उसका टॉय टिम से झगड़ा करता है कि तुम तो मुझे भूल ही गए थे। तब टिम उस टॉय से भी बात करता है कि हाँ, अब हम सभी लोग बिजी हो चुके हैं, जहाँ पे टेड भी अब हमसे मिलने के लिए नहीं आता है क्योंकि वो अब एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन चुका है। जिसके बाद में टिम को अपनी छोटी बेटी टीना के कमरे से कुछ आवाजें आने लगती है। जब टिम टीना के कमरे में पहुंचता है तो वहाँ टीना उसे बताती है कि मैं भी एक बॉस बेबी हूँ जो कि एक मिशन के लिए यहाँ पे भेजी गई हूँ और मुझे ये भी पता है कि इस फैमिली में पहले भी एक बॉस बेबी आके जा चुके हैं और वो वहाँ हेवन में एक बहुत बड़ी आइडियल है। टीना कहती है कि हमें अंकल टेड को बुलाना पड़ेगा क्योंकि ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। टिम इस चीज के लिए साफ मना कर देता है। वो कहता है कि टेड बहुत बिजी रहता है और वो यहाँ पे नहीं आ सकता है, तो अगर तुम्हें कुछ बताना है तो तुम मुझे बता दो। टीना बार बार टेड को फोन मिला के टिम को देती है और कहती है कि आप अपने भाई से बात करिए और उन्हें यहाँ पे बुला लीजिए। तो टिम इस चीज के लिए मना कर देता है और फोन पे बात नहीं करता। लेकिन छोटी बॉस बेबी टीना बहुत चालाक थी, इसी कारण उसने सारी वॉइस रिकॉर्ड कर ली। अगले दिन हम देखते हैं कि टेड के पास में, जो कि पहले बॉस बेबी हुआ करता था, अब वो अपनी फैमिली के पास वापस आता है और कहता है कि मुझे यहाँ से तुम लोगों का मैसेज मिला था, इसी कारण मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। तो टेड समझ चुका था कि ये सारा काम उसकी छोटी बेटी टीना का है। टेड से मिलकर टेबिथा बहुत खुश थी और वो कहती है कि चलो अच्छा हुआ कि अंकल आप हमारे साथ क्रिसमस मनाने के लिए आ चुके हैं। तब टिम वहाँ पे टेड को कहता है कि मुझे तुमसे अकेले में बात करनी है, जिसके बाद में ये दोनों भाई आपस में लड़ने लग जाते हैं कि तुमने कभी मुझे याद नहीं किया, तो वो दूसरा वाला कहता है कि तुमने कभी मुझे याद नहीं किया। यहाँ पे ये बॉस बेबी इन दोनों को चुप कराती है। तो टेड को बिलीव नहीं होता कि छोटी बच्ची बोल कैसे पा रही है। तो टिम और टीना दोनों टेड को बताते हैं कि तुम भी एक बॉस बेबी हो, जिसके बाद में टीना इन दोनों को सिपर देती है और अपने साथ में बेबी कॉर्प में ले जाती है, जहाँ जाते ही टेड को अपना घर याद आ जाता है, जहाँ वो एक ऐसा स्टैचू देखता है जो कि उसके बचपन का था।
अब वहाँ टीना इन दोनों को सारी बात बताती है कि अब हम लोगों के सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है। अर्थ पे एक ऐसा स्कूल है जहाँ का प्रिंसिपल बच्चों को इन्फ्लुएंस कर रहा है कि पेरेंट्स उनके लिए जरूरी नहीं है और वो बचपन से ही बच्चों को इतना ज्यादा स्मार्ट बना रहा है कि बच्चे अपने डिसीजन खुद ले सकें। और हम लोगों को ये भी पता चला है कि वो एक ऐसा ऐप बना रहा है जिससे सारे पेरेंट्स इल्यूजन में चले जाएं। तो हमारा काम उस प्रिंसिपल के बारे में पता करना है। लेकिन टिम और टेड तो अभी इतने बड़े थे कि वो स्कूल में नहीं जा सकते थे। तब टीना कहती है कि मेरे लिए इसके पास में अच्छे से ऑप्शंस है और वो अपना मैजिक मिल्क अपने साथ ले आती है, जिसे कि टिम और टेड पीते ही वापस से छोटे हो जाते हैं। और अब जब इन दोनों ने मैजिकल टॉनिक पी लिया था तो हम लोगों को बॉस बेबी फर्स्ट के दोनों कैरेक्टर अपने आंखों के सामने दिखते हैं, जहाँ पे हम छोटे टिम को और बॉस बेबी को देख सकते थे। अब जब घर पे टिम की वाइफ कैरल और उसकी बेटी टेबिता आती है तो टिम वहाँ पे छुपते छुपाते बोलता है कि मैं टेड के साथ में कहीं बाहर जा रहा हूँ। तो कैरल सोचती है कि चलो जो भी हुआ अच्छा हुआ, इन दोनों भाइयों के बीच में रीयूनियन हो ही गया। लेकिन असल में टिम और टेड कहीं नहीं गए थे, वो घर में ही थे। रात होने पे टीना टिम और टेड को कहती है कि आप लोगों को वापस से पहले के जैसे काम करना पड़ेगा। हम लोगों को ये पता चला है कि 11:30 पे ये प्रिंसिपल स्कूल पहुंचता है और जब कैरल टेबिता को छोड़ने के लिए मॉर्निंग में आठ बजे निकलेगी तो आप लोगों को उसी के अंदर जाना है, तो अपने टाइम के लिए रेडी रहिएगा। और इसी के साथ टीना टिम और टेड को ऐसे इंस्ट्रूमेंट देती है जिससे कि ये लोग आपस में कम्युनिकेट कर सके। यहाँ पे टिम अपने भाई टेड को अब सुला देता है, जिसके बाद वो फिर से खुद की इमेजिनरी दुनिया में पहुंच जाता है और इस कारण वो सुबह लेट हो जाता है स्कूल बस पकड़ने के लिए। वो बहुत कोशिश करता है कि टेड के साथ में रेडी होकर स्कूल बस पकड़ ले, लेकिन उनकी स्कूल बस मिस हो चुकी थी। तभी वहाँ पे टेड ने टेबिथा को एक पोनी गिफ्ट की थी और टेड वहाँ पे विसल बजा के उस पोनी को बुला लेता है, जिससे कि अब ये दोनों हॉर्स राइडिंग करते हुए स्कूल पहुँचते हैं, जहाँ पे ये लोग पूरी सिटी के अंदर बहुत सारी चीजें तोड़ते हुए, डिस्ट्रॉय करते हुए और कैरल की कार से बचते बचाते स्कूल पहुंच जाते हैं। छोटा बॉस बेबी स्कूल के अंदर अभी नहीं जा सकता था, इसी कारण उसे बाहर रुकना पड़ता है। वहीं टिम टेबिथा की क्लास को देख के उसके पीछे पीछे जाने लगता है और बॉस बेबी को बोल के जाता है कि तुम मुझे प्रिंसिपल रूम के बाहर मिलना। टिम को लगता है कि वो अपनी बेटी की अगर थोड़ी बहुत एक्टिविटीज देखेगा तो उसे पता चलेगा कि आखिर उसके बिहेवियर के अंदर चेंजेस क्यों आ रहे हैं। लेकिन जब टिम क्लासरूम में पहुंचता है तो वहाँ के बच्चे उसे सीट नहीं देते हैं, लेकिन टेबिथा तब टिम की हेल्प करती है और उसे अपनी सीट देती है। टिम वहाँ पे देखता है कि वहाँ पे सारी चीजें कितनी प्रोफेशनली और हाईटेक है। यहाँ दूसरी तरफ बॉस बेबी उन छोटे बच्चों के साथ में था जो कि बिल्कुल नॉर्मल बच्चे थे, इसी कारण वो बच्चे वहाँ पे बहुत मस्ती कर रहे थे। दूसरी तरफ टेबिथा अपनी क्लास के अंदर टॉपर बन चुकी थी, वो हर क्वेश्चंस के बिल्कुल सही आंसर दे रही थी, इसी कारण टिम को अपनी बेटी पे बहुत प्राउड फील होता है। वहीं दूसरी तरफ बॉस बेबी को अब इस कमरे से बाहर निकलना था जहाँ के दरवाजे बंद थे। यहाँ टिम को भी याद आता है कि 11:30 हो चुके हैं और हमें डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग के पास में पहुंचना है। इसी कारण वो पहले वॉशरूम का बहाना बनाता है, लेकिन वॉशरूम तो क्लास में ही था। वो सोचता है कि क्यों ना मैं कुछ ऐसा करूं जिससे कि मुझे खुद प्रिंसिपल के पास में भेज दिया जाए। इसी कारण वो क्लास में इतनी ज्यादा उधम करने लग जाता है कि अब उसे पनिशमेंट के लिए एक ब्लैक बॉक्स में भेज दिया जाता है, बजाय कि प्रिंसिपल के पास भेजने के। यहाँ दूसरी तरफ बॉस बेबी भी पूरी मेहनत करके उस कमरे से बाहर निकल चुका था, जहाँ वो डॉक्टर आर्मस्ट्रॉन्ग के रूम के बाहर खड़ा था। अंदर जाने पे प्रिंसिपल को पहले ही पता था कि ये बॉस बेबी है और वो फिर बॉस बेबी को कहता है कि तुम बेबी कॉर्प से आए हो और मैं भी बेबी कॉर्प से ही आया हूँ। तब बॉस बेबी ये सारी चीजें रिकॉर्ड करना चाहता था जिससे कि सभी को पता चल सके कि ये एक बड़ा इंसान नहीं है बल्कि बेबी कॉर्प का ही मेंबर है। वहाँ पे वो प्रिंसिपल बेबी बॉस को कहता है कि मैं यहाँ पे एक न्यू एप्लीकेशन लॉन्च करने वाला हूँ और इसी के साथ मेरी एक मीटिंग भी है, तो तुम चाहो तो हमें ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ दूसरी तरफ टिम टेबिथा को देखता है कि उसका एक परफॉर्मेंस होने वाला है स्कूल के एक इवेंट के अंदर, जहाँ पे सभी बच्चे उसे सिंगिंग करने के लिए थोड़ा सा बुली कर रहे थे। अब जब स्कूल का टाइम खत्म हो चुका था तो सारे बच्चे घर की तरफ लौट रहे थे कि तभी वहाँ पे टिम आ जाता है। वो कैरल को देख के बोलता है कि आप तो बड़ी यंग है और साथ ही में ये भी बोलता है कि मुझे बहुत दूर पैदल चल के जाना है, वो भी इतनी ठंड में। तब कैरल टिम को अपने साथ ले जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ दूंगी। दूसरी तरफ अब बॉस बेबी उस बेसमेंट में पहुंचता है जहाँ पे प्रिंसिपल ने उसे इनवाइट किया था, लेकिन वो देखता है कि वहाँ पे तो पहले से ही बहुत इंटेलिजेंट बेबीज हैं जो कि अब निंजा भी बन चुके हैं। वो प्रिंसिपल बॉस बेबी को अपनी सारी प्लानिंग बताता है। वो बताता है कि मैं इन बच्चों को ट्रेन कर चुका हूँ जो कि मेरे लिए बहुत सारे काम करते हैं, इवन ये मेरे लिए आगे जाके ऐप भी बना देंगे और इनमें से किसी को भी अब अपने पेरेंट्स की जरूरत नहीं है, तुम चाहो तो तुम भी मेरा साथ दे सकते हो। अब यहाँ पे टेबिथा, टिम और कैरल सभी लोग घर पे पहुंच चुके थे, जहाँ पे टिम अपनी बेटी टेबिथा को कहता है कि मैंने देखा कि तुम्हें सारे बच्चे बहुत छेड़ रहे थे जब तुम गाना गाने की प्रैक्टिस कर रही थी, तो क्या तुम ये गाना चाहती हो? तो वहाँ पे टेबिथा कहती है कि हाँ, ये मैं मेरे डैड के लिए गाना चाहती हूँ क्योंकि मेरे डैड बहुत इंटेलिजेंट है और उनके पास में अपनी इमेजिनेशन है जैसा कि मैं बिल्कुल भी नहीं कर पाती हूँ। तब टिम सोचता है कि उसकी बेटी उसकी रेस्पेक्ट करती है और इसी के साथ वो उसके बारे में अच्छा भी सोचती है। लेकिन इसी टाइम टिम को पता चलता है कि उसके पेरेंट्स यहाँ पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे टिम के पेरेंट्स क्रिसमस की वेकेशंस के लिए आए थे, जहाँ पे टिम को ये डर था कि कहीं वो लोग इसे पहचान न ले। दूसरी तरफ प्रिंसिपल यहाँ पे बॉस बेबी को अपने सारे इनोवेशंस दिखा रहा था और इधर फैमिली डिनर पे यहाँ पे टिम के पेरेंट्स यहाँ पे टिम को पहचानने ही वाले थे कि तभी टिम के फादर कहते हैं कि हमारा बेटा कभी भी ग्लासेस नहीं लगाता था। यहाँ पे बॉस बेबी भी छुपते छुपाते अपने घर के अंदर पहुंच चुका था। इधर टिम अपनी बेटी टेबिथा को सिंगिंग करना सिखाता है और उसको बोलता है कि तुम्हें बस अपने सॉन्ग को फील करना है, जिसके बाद में तुम खुद से अपने आप अच्छा गाने लग जाओगी। और इसके बाद देखते ही देखते टेबिथा काफी अच्छा सिंग करने लग जाती है।
दूसरी तरफ बॉस बेबी अब टीना को बताता है, यानी कि छोटी बॉस बेबी को बताता है कि हम भाइयों के अंदर बिल्कुल भी ट्यूनिंग नहीं रही है, वो मेरी हेल्प करने की बजाय कहीं और चला गया था, जब मुझे उसकी जरूरत थी तो वो मेरे साथ था ही नहीं। तो टीना उसे अपने भाई का लिखा हुआ लेटर दिखाती है कि आप लोग पहले कितनी अच्छी तरीके से साथ में रहा करते थे, तो आप लोग अभी ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं। जहाँ पे बॉस बेबी ने आज जितनी भी चीजें देखी थी वो टिम को और टीना को बताता है कि वो प्रिंसिपल बहुत जल्द ही कुछ ऐसा करने वाला है जिससे कि सारे पेरेंट्स अपने बच्चों से दूर हो जाएंगे। और अब ये लोग मिलके एक प्लानिंग करते हैं कि कल के इवेंट के अंदर प्रिंसिपल की ड्रेस के अंदर हम लोग एक ऐसा ट्रांसमीटर लगा देंगे जिससे कि वो हमारे कंट्रोल में आ जाए और जब वो अपना ऐप चालू करेंगे तो हम वहाँ पे मेन स्विच ऑफ कर देंगे। अब वो दिन आ चुका था जब स्कूल के अंदर एक इवेंट होना था। बॉस बेबी यहाँ पे प्रिंसिपल के साथ ही था और इसी के साथ कैरल अपने हस्बैंड टिम को ढूंढ रही थी कि शायद अब वो अपने भाई के साथ में वापस आ जाए। यहाँ पे छोटे छोटे बच्चों का परफॉर्मेंस होने लगा था, जिसके बाद में यहाँ पे बॉस बेबी और टीना को पता चलता है कि जैसे ही पेरेंट्स बच्चों की पिक्चर क्लिक करेंगे वैसे ही सारे पेरेंट्स इल्यूजन के अंदर चले जाएंगे और वो सारे के सारे लोग बस फोन में ही देखते रहेंगे। इसके लिए हमें यहाँ का मेन स्विच ऑफ करना पड़ेगा जिससे सारे पेरेंट्स का ध्यान हट जाए। तो टिम यहाँ पे बॉस बेबी को ऐसा करने के लिए मना कर देता है कि मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा, मेरी बेटी की परफॉर्मेंस होनी बाकी है। लेकिन बॉस बेबी उस लीवर को पुल कर देता है। असली के अंदर ये प्रिंसिपल के बनाया हुआ प्रैंक था जिसके अंदर अब वो टिम को और टैड को दोनों को ही पकड़ लेता है और उन दोनों को उस पनिशमेंट रूम के अंदर भेज देता है जिसके अंदर अब पूरी तरीके से पानी भरने वाला था। वहाँ दूसरी तरफ अब टेबिता का परफॉर्मेंस होने वाला था सिंगिंग का, जहाँ पे वो बहुत अच्छा परफॉर्म करती है लेकिन कोई भी उसके लिए क्लैपिंग नहीं करता है। दूसरी तरफ टिम और टेड भी एक दूसरे से माफी मांगने लगते हैं कि हम दोनों ने एक दूसरे के साथ में कभी अच्छा नहीं किया, लेकिन हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। दूसरी तरफ टेबिता देखती है कि उसके लिए किसी ने क्लैपिंग तक नहीं की, इसलिए वो वहाँ से रोती हुई चली गई। लेकिन तब यहाँ पे बॉस बेबी पहुंच जाती है अपनी बहन के पास में। तो टेबिता कहती है यानी कि अब तक जो मेरे फादर ने स्टोरी बताई थी वो बिल्कुल सच थी, तुम एक बॉस बेबी हो और बेबी कॉप से आई हो। तो टीना कहती है कि इन सब बातों का टाइम नहीं है, अभी हमें सबसे पहले उस लिवर को पुल करना पड़ेगा जिससे कि सारे पेरेंट्स का इल्यूजन खत्म हो जाए। यहाँ टिम और टेड ऑलमोस्ट डूबने ही वाले थे कि तभी टिम को याद आती है अपने पोनी की और वो वहाँ से विसल बजाना स्टार्ट कर देता है, जिससे कि पोनी भागती हुई आती है और उस दरवाजे को तोड़ देती है जहाँ से टिम और टेड निकल के बाहर आ चुके थे। ये दोनों उस मेन स्विच की तरफ जाते हैं जहाँ से ये पूरा सर्किट वर्क कर रहा था, लेकिन तभी यहाँ पे प्रिंसिपल भी पहुंच जाता है और इसी के साथ में टेबिता और टीना भी पहुंच जाते हैं इस प्रिंसिपल का दूसरा कॉस्ट्यूम पहन के। इन सभी लोगों के बीच में फाइट होने लगती है कि सबसे पहले लिवर को कौन पुल करेगा। प्रिंसिपल इन बच्चों को रोक रहा था, लेकिन कैसे तैसे करके ये लोग उस सर्किट में पहुंच जाते हैं जहाँ पे इनको लीवर डिस्ट्रॉय करना था। लेकिन तब तक प्रिंसिपल ने उस सिस्टम के अंदर टाइमर लगा दिया था। तब वहाँ पे टेबिता को याद आता है कि कैसे उसके फादर ने यहाँ पे क्रिएशंस किए थे कि कोला के अंदर वो मेंटोस डाल देंगे तो यहाँ पे वॉल्केनो रिएक्शन होगा, और वो ऐसा ही करती है, जिसके बाद में इतना बड़ा वॉल्केनो रिएक्शन होता है कि यहाँ पे पूरे रूम के अंदर सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाता है। ये भी देखते हैं कि इस टाइम पे टेबिथा गिरने वाली थी। दूसरी तरफ टिम और टेड ने जो टॉनिक लिक्विड पिया था उसका टाइम भी खत्म हो गया था। इसी कारण टिम अब अपने असली रूप में आ चुका था और वो अपनी गिरती हुई बेटी को बचा लेता है, जिसके बाद में अब प्रिंसिपल को रियलाइज होता है कि फैमिली कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है और पेरेंट्स कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जब वो टिम और टेड की फैमिली का रीयूनियन देखता है। अब हम देखते हैं कि क्रिसमस का टाइम था जहाँ पे टेबिता गाना गा रही थी और टिम गिटार बजा रहा था। सभी लोग अपने भाई टेड को याद करते हैं, लेकिन तब हम देखते हैं कि टेड ने टिम के लिए बहुत सारे गिफ्ट भेजे होते हैं और एक लेटर भी था जिसमें वो बताता है कि मैं मेरे काम में बहुत बिजी रहता हूँ, लेकिन तुम लोग इन गिफ्ट के साथ में एंजॉय करो। और इसी के बाद में हम देखते हैं कि टेड वही था जो कि टिम के ऊपर एक आइस बॉल फेंकता है और इसके बाद में दोनों भाई एक दूसरे के साथ में खूब खेलने लगते हैं, जिसे पूरी फैमिली देख के बहुत खुश थी। मूवी के एंड में हम लोग देखते हैं कि प्रिंसिपल भी अब अपनी असली फैमिली के पास में जा चुका था और पेरेंट्स को बच्चों से दूर करने का आइडिया उसने ड्रॉप कर दिया था। इसी के साथ गाइज ये boss baby family business movie two यहीं पे खत्म होती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी है मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ आप सभी लोगों से नेक्स्ट मूवी में, तब तक के लिए टाटा।